वह सुबह से काम कर रही है। इस sentence की english जानेंगे आज की इस video में। तो चलिए हम इस sentence को english में translate करते हैं। Sentence के अंत में रही है और क्रिया को करने में समय भी दिया गया है सुबह से। इस तरह का sentence होता है present perfect continuous tense का, ये अफर्मेटिव है। Present perfect continuous tense के अफर्मेटिव sentence को english में translate करने का स्ट्रक्चर होता है। पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इस sentence में है वह, यहाँ पे वह की english सी, सी के साथ हेल्पिंग वर्ब हैज, फिर बीन लगाएंगे, फिर वर्ब और वर्ब का आईएनजी फॉर्म। वर्ब sentence का काम कर रही है तो काम करना की english वर्क, वर्क में आईएनजी फॉर्म वर्किंग, उसके बाद हम लिखेंगे सिंस या फॉर का प्रयोग करके sentence में दिया गया जो समय है उसे हम english में लिखेंगे। सुबह से है तो यानी पॉइंट ऑफ टाइम के लिए सिंस का प्रयोग करते हैं। सुबह से शाम से इस तरह के sentence को बताने के लिए सिंस का प्रयोग करते हैं। सिंस सुबह यानी morning. She has been working since morning, वह सुबह से काम कर रही है। इसकी English she has been working since morning. यदि यह sentence होता वह सुबह से यह काम कर रही है तो यहाँ पे वर्किंग की जगह डूइंग लिखेंगे और यह काम की english दिस वर्क, यानी she has been doing this work since morning, वह सुबह से यह काम कर रही है। She has been doing this work since morning. इसी तरह अगर यह sentence होता वह सुबह से अपना काम कर रही है, इसकी English she has been doing her work since morning, वह सुबह से अपना काम कर रही है। She has been doing her work since morning. यदि यह sentence इंटरोगेटिव हो, जैसे कि क्या वह सुबह से काम कर रही है, इसकी English has she been working since morning, क्या वह सुबह से काम कर रही है, has she been working since morning. यदि sentence होता क्या वह सुबह से अपना काम नहीं कर रही है, इसकी English has she not been doing her work since morning, has she not been doing her work since morning. तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और भी hindi to english translation के नेक्स्ट video में। Present perfect continuous tense के और भी sentences का इसी तरह hindi to english translation video देखने के लिए इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको present perfect continuous tense का playlist मिल जाएगा। वहां क्लिक करके आप ऐसे बहुत सारे sentences का translation video देख सकते हैं। Thanks for watching.